हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मैं चैनल स्टेडी फॉर सेसी में आज सेसी ने एक नई नोटिस डाली अपनी जिसमें उसने बताया है कि कितने बच्चों में जो अभी हाली में 28 तारिक को एक्जाम हुआ था सेसी MTS टायर 2 का उसमें कितने बच्चे अपयर हुए थे और कि के बारे में MTS के बारे में point B पर बताया हुआ है यहां पर आप पड़ोगे देखो देखो अलसो कंड़क्त पेपर 2 अफ मल्टी टास्किं नॉकिं टेक्निकल स्टाफ एक्जामिनेशन 2016 और 28 जैनेवरी 2018 टोटल ऑफ 159,183 कंडिटेट्स एक लाग 69,000 बच्चे जो इसके बाद में लगभग SSC ने जो फाइनल रिजल्ट है, रिजल्ट के लिए दो महने का टाइम लगभग लिया हुआ है, 31 मार्च तक आपका जो रिजल्ट है वो आ जाएगा, काफी हाला कि जल्दी जल्दी ही आप यहाँ से SSC काम अपना कर रहा, 31 मार्च तक रिजल्ट और आपकी इस साल के एंडिंग एंडिंग तक या उससे पहले ही जॉब आपका लग जाएगा, यहाँ तक आप पकड़के चल सकते हो, ठीक है, इसके अलावा भी वो डिसाइड करेगा दो महने में कि कट आफ उसको किस हिसाब से रखना है, अब हो सकता है कि वो टाइर टू उनकी जो cut-off है, वो कम करें, जादे candidate select करें, तो लेकिन आगे जाके जब वो final merit का time आएगा, तो उस time वो बच्चे वहाँ से निकाल देगा, तो दोनों चीज़े हो सकती है, यहाँ का cut-off अगर high जाता है, इसका, क्या नाम है, अपना tier 2 का, high जाता है, तो final merit के लिए कम बच सब्डेट रहेगा, वो सारा आपको इस channel पर मिलेगा, तो channel आपने subscribe नहीं किया, तो subscribe कर लो, ठीक है, और bell icon का button भी दबादो, उससे से आपको notification मिलेगा, ठीक है, प्रिंस, thank you, bye bye